ब्यूटिफुल एन होड आक्टरस काइनात अरोडा को आपने फिल्म ग्रांट मस्ती में तो देखा ही होगा हाला कि फिलाल काइनात लाइम लाइट से दूर है लेकिन काइनात के बारे में कुछ ऐसी बात है जो आप शायद ही जानते होंगे तो चलिए आपको बताते हैं काइनात के बारे में कुछ खास बाते हैं मॉडलिंग वर्ल्ड से बॉलिवुड में आया अक्रिस काइनात अरोडा का जन्द 2 दिसंबर 1982 को दिल्ली में हुआ था और बहुत कम ही लोग ये बात जानते हैं कि वो 90's की सुपर हिट आक्रिस दिव्या भारती की कदन सिस्टर है जी हाँ काइनात दिव्या भारती की चचेरी बेहन है उन्हें चारू अरोडा के नाम से भी जाना चाता है उन्होंने National Institute of Fashion Technology New Delhi से मर्चनडाइजिंग में पढ़ाई की है काइनात की शुरूआती पढ़ाई लिखाई देरादून से हुई है काइनात कैटबरी मारूती के साथ साथ लक्स चैसे कई आड्स में भी नज़र आ चुकी वैसे तो दिव्या भार्टी की जगा आज इंडस्ट्री में कोई नहीं ले सकता लेकिन उनकी बेहन काइनात औरोडा खुबसूर्ती के मामले में दिव्या से ज़रा भी कम नहीं है काइनात भी बेहन के नक्षे कदम पर चलकर बॉलिवूड में ही अपना करियर बना रही है उन्होंने 2010 में अक्षे कुमार की फिल्म खटा मीठा में एक आइटम सॉंग से बॉलिवूड में जेब्यू किया था और साल 2011 में फिल्म ग्रांड मस्ती में उन्होंने काम किया था इसके अलावा काइनात पंजाबी फिल्में भी कर चुकी है काइनात कई तमिल फिल्मों में भी दिख चुकी है और साल 2011 में आई फिल्म मन कथा और राम कोपाल वर्मा की फिल्म सीक्रेट में भी काइनात ने काम किया है